Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, एक बार और आ गई हूँ मैं CBSE की एक और नई अपडेट के साथ। एंड यहाँ पे जो अपडेट है ना वो आपका दिल दहला देगी, यानी कि अब मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ, ठीक है? आपको समझा भी दूँगी कि यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है जिससे कि आपके अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, तो यहाँ पर हेडिंग है वो है no errors CBSE says amid approval over class tenth English paper. तो सभी के English paper, चाहे वो सेट वन हो, टू हो, थ्री हो, मोस्टली ट्रिकी क्वेश्चंस थे, थोड़े हार्ड ही लग रहे थे देखने में तो। एंड कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे लग रहे थे कि बस क्यों आ गए, ठीक, हम तो ऐसे ही सोच रहे थे। बट क्या हुआ, अब नीचे CBSE मतलब संयम भारद्वाज जी जो हैं कंट्रोलर ऑफ योर एग्जामिनेशन, वो क्या बोलते हैं, अब हम वो पढ़ने वाले हैं जो कि नीचे लिखा हुआ है। तो चलिए मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। The options were a bit tricky but not confusing. You can't relate a board exam to that of school level. There should be some standard maintained. The question should have some balance. It can't be too easy. Controller Sanyam Bhardwaj said. So guys, यहाँ पे सीधा सीधा ये दिया हुआ है कि ऑप्शन जो थे वो थोड़े बहुत ट्रिकी तो थे लेकिन कंफ्यूजिंग नहीं थे। आप उस जो बोर्ड के एग्ज़ाम में अपने स्कूल के एग्ज़ाम के साथ वो रिलेट नहीं कर सकते, क्योंकि स्कूल के एग्ज़ाम थोड़ा इजी होते हैं। आपने देखा होगा कि आपके प्री बोर्ड इजी ही गए होंगे, मतलब अच्छे ही गए होंगे ज़्यादातर, ठीक है, तो एक कॉन्फिडेंस आ गया होगा। बट जब आपने बोर्ड के एग्ज़ाम दिए होंगे तो कॉन्फिडेंस लेवल आपका गिर गया होगा सच में। <laughs> और नीचे क्या बोलते हैं वो, there should be some standard maintain. तो CBSE का जो है वो स्टैंडर्ड उन्हें मेंटेन करने के लिए वो क्वेश्चन जो थे वो उन्हें बैलेंस करने पड़े, ठीक है, ना तो वो ज़्यादा इजी दे सकते थे और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड। तो उनका कहने का मतलब ये है कि जो क्वेश्चन पेपर आया था ना आपका, वो हमारे लेवल के हिसाब से ही था, यानी कि टेंथ वालों के लेवल के हिसाब से ही पेपर आया था, CBSE वाले ये कहना चाह रहे हैं। ओके, तो अब मैं ये कहूँगी आपसे कि जो होना था वो हो गया, एंड बस आप अपने रिज़ल्ट वाले दिन जाकर देख लेना क्या हुआ था। एंड अगर प्लस वन मतलब कि आपके मार्क्स ऐड हो जाते हैं किसी क्वेश्चन पे तो ठीक है, और अगर वैसे अगर आपने गलत किया हुआ तो कटेंगे ही मार्क्स। तो जो भी है हम आपके रिज़ल्ट वाले दिन आपको पता चल जाएगा। जब तक के लिए मैं आपसे कह रही हूँ, आप अपने टर्म टू की तैयारी अब अपनी स्टार्ट कर दीजिए, बिकॉज़ अब तो टर्म टू मतलब TERM-1 तो ख़त्म ही हो गया, अब तो कुछ ही नहीं हो सकता, दोबारा तो पेपर दे नहीं सकते ना आप, दोबारा पेपर देंगे तो और हार्ड हो जाएगा, वैसे भी दे तो सकते नहीं है। बट जो भी है आप अपने टर्म टू की तैयारी जो है शुरू कर दीजिए। एंड आपके स्कूल्स खुल रहे हैं फिफ्टीन से, फिफ्टीन दिसंबर से आपके स्कूल खुल रहे हैं आई थिंक। तो बस आप अपने स्कूल जाइए एंड तैयारी कीजिए। एंड आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, अगर आपको अच्छी लगी है तो आप लाइक कर देना एंड बाकी अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना, उन्हें भी पता चल जाएगा कि CBSE की नई अपडेट क्या है। ठीक है, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और अगर कोई नई अपडेट आएगी तो मैं आपके लिए वीडियो बनाकर डाल दूँगी। बाय।